Welcome back to my channel Pinky's cooking Pathshala में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ delicious Domino style Zinggi parcel और डोमिनो से भी टेस्टी आप घर पे इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये बनते हैं, एकदम डिलीशियस लगते हैं। वहाँ पे तो छोटा सा जिंगी पार्सल मिलता है, जब पर जब हम बनाएंगे घर पे तो थोड़ा सा अच्छा स्टफिंग के साथ थोड़ा मीडियम साइज़ का बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये डिलीशियस जिंगी पार्सल मैंने कैसे बनाया है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। गुनगुना पानी आधा कप के करीब करीब ये लिया है। तो ड्राई यीस्ट को एक्टिवेट करने के लिए गुनगुना पानी की ज़रूरत है। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीब करीब मैं ड्राई यीस्ट ले रही हूँ। तो आप जिस भी ब्रांड का यीस्ट यूज़ कर रहे हैं उस पर इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं बॉक्स पे, अच्छे से आप देख लीजिएगा। अलग-अलग ब्रांड के अलग-अलग इंस्ट्रक्शंस हो सकते हैं, तो आप उसको ध्यान में रख के इसे एक्टिवेट कीजिएगा। यीस्ट का एक्टिवेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसे ही आपकी जो ब्रेड है बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बनेगी, फूली फूली। तो इसको मैंने अच्छे से घोल लिया है और मैं इसे 10 मिनट तक एक्टिवेट होने के लिए रख देती हूँ। 10 मिनट के बाद हम देख लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये ऐसे फोम इसमें आ गया है, आप देखिए झाग झाग हो गया है। इस तरीके से अगर आपका यीस्ट एक्टिवेट नहीं होता है तो सेम प्रोसेस आपको दोबारा करना है। तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी लोगे तो यीस्ट एक्टिवेट नहीं होगा, ध्यान रखिए। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक मैंने ले लिया है, आधा चम्मच के करीब चीनी ली है और इसी के साथ मैंने लिया है एक चम्मच तेल और यहाँ पे डेढ़ कप मैं ले रही हूँ मैदा। तो प्रपोर्शन आप ध्यान से देखिएगा। इसके बाद सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने शक्कर पहले इसलिए नहीं घोली क्योंकि मेरे पास जो शक्कर अवेलेबल थी एकदम बारीक थी, तो उसे बहुत ज़्यादा डिज़ोल्व होने में टाइम नहीं लगता है। आप चाहें तो जब हमने यीस्ट एक्टिवेट किया है तभी आप उसमें शक्कर ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके आप ऐड कीजिएगा, आधा कप से भी कम पानी इस आटे को गूँथने में लगेगा। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी आप ऐड कीजिएगा। इस तरीके का बॉल आप बना लीजिए और इसे हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। कम से कम आप इसे आधे घंटे के लिए रखिए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से तेल लगा लिया है, ऊपर से ग्रीस कर लीजिए ताकि जो आटा है ये चिपके नहीं। तो हमने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब मैं इसे रेस्ट करने के लिए रख देती हूँ आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पे मैं रैप का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास अगर रैप नहीं अवेलेबल है तो आप ढक्कन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए कर लेते हैं जिंगी पार्सल की स्टफिंग की तैयारी। तो यहाँ पे एक चम्मच बटर लिया है मैंने, साथ ही में मैंने छोटे टुकड़े लिए हैं पनीर के और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा बड़ा सा कटा हुआ प्याज, स्वीट कॉर्न्स लिए हैं और कैप्सिकम ली है येलो और ग्रीन।
तो हम इसको कुक कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए, बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है, थोड़ा क्रंची ही हम इसे रहने देंगे। थोड़ा सा नमक मैंने लिया है, स्वाद के अनुसार आप ऐड कीजिए। इसके बाद मैंने केचप लिया है, इसके साथ मैंने चीज़ स्प्रेड लिया है, आप मेयोनीज़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। साथ ही थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर लिया है। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे दो मिनट के लिए बस। इसके बाद मैंने ओरिगेनो ऐड किया है और चिली फ्लेक्स ऐड किया है और ये हमारे ज़िंगी पार्सल की स्टफिंग रेडी हो चुकी है। घंटे के बाद देखिए जो डो है हमारा एकदम डबल हो चुका है। डो कितना अच्छा एकदम फूला फूला लग रहा है। अगर आप इसे एक घंटे के लिए रखेंगे तो ये और भी ज़्यादा फूल जाएगा। मैंने सिर्फ आधे घंटे के लिए ही रखा था और जो डो है बहुत ही स्मूथ और सॉफ्ट हो चुका है। बहुत ही ये स्मूथ सॉफ्ट, आपको देख के ही पता लग रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट हो चुका है। मैंने इसे अच्छे से मसाज कर लिया है दो मिनट तक। तो रोटी के लिए जितना पेड़ा लेते हैं उतना मैंने पेड़ा ले लिया है और पूरी हम जो साइज़ की बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा साइज़ आप बनाइएगा, उससे ज़्यादा अगर बनाओगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा ज़िंगी पार्सल बन जाएगा। तो ये जो पूरी हमारी रेडी हो चुकी है। अब मैं देखिए इसको साइड से ऐसे मोड़ रही हूँ। ये ट्रिकी है थोड़ा सा, ध्यान से देखिए। ऊपर से मैंने इसको जॉइन नहीं किया है, थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया है तीनों साइड से, आप देखिए ध्यान से। अब जो स्टफिंग हमने रेडी की है उसको हम ऐड करेंगे और ऊपर से मोज़रेला चीज़ इसमें ऐड करेंगे, थोड़ा सा पानी लगाएंगे और इसे ऐसे हम तीनों साइड्स को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर देंगे, चिपका देंगे। देखिए थोड़ा सा पानी लिया है, इससे बहुत ही अच्छे से ये चिपक जाएंगे और ये डिलीशियस सा ज़िंगी पार्सल बनके रेडी हो चुका है। अगर आप चिकन खाते हैं, नॉनवेज खाना पसंद करते हैं तो स्टफिंग में आप चिकन भी इसमें फिल कर सकते हैं। देखिए दूसरा भी मैं आपको करके बता रही हूँ। इस तरीके से ऊपर से इसको पूरा जॉइन नहीं करना है, थोड़ा स्पेस दीजिएगा। उसके बाद आपकी स्टफिंग आप स्टफ़ कीजिएगा। मोज़रेला चीज़ बहुत ही अच्छा चीज़ पुल देता है, इसलिए मोज़रेला का ही इस्तेमाल कीजिए। तीनों साइड्स में थोड़ा-थोड़ा पानी लगा लीजिए और इसको ऐसे आप जॉइन कर लीजिए। तो डिलीशियस सा ज़िंगी पार्सल रेडी हो चुका है। अब मैंने इसे ओवन में बेक किया है, प्री हीट कर लिया है 180 डिग्री पे मैंने 10 मिनट के लिए और ये पार्सल्स मैं कुक करूँगी 15 मिनट के लिए 180 डिग्रीज़ पे। बहुत ही अच्छे से ब्रेड भी जो है पक जाएगी। अब मैं इस पर बटर लगा रही हूँ, मेल्टेड बटर ज़रूर लगा लीजिएगा। ऊपर से जो क्रस्ट, ये क्रंची क्रिस्पी और एक गोल्डन से कलर के लिए बहुत ही सुंदर दिखता है बटर लगाने से। तो कलर भी बहुत अच्छा आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। ऊपर से हम ऐड करेंगे थोड़ी सी सीजनिंग और ये हमारे ज़िंगी पार्सल्स रेडी है ओवन में जाने के लिए। आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। मैंने बहुत पहले ये कढ़ाई वाली ज़िंगी पार्सल की रेसिपी भी पोस्ट की है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। अब इसे 15 मिनट के बाद हम देख लेंगे। 15 मिनट के बाद डिलीशियस से टेम्पटिंग ज़िंगी पार्सल रेडी हो चुके हैं। देखिए पूरा चीज़ जो है बाहर आ रहा है।
तो ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं घर पे और मार्केट में इसे थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है खाना और हम घर पे बनाएंगे तो मन भर के जितने चाहे उतने खा सकते हैं। जितनी मैंने क्वांटिटी बताई है आपको उसमें आराम से आपके दस ज़िंगी पार्सल्स बन जाएंगे। कॉस्टिंग जो है दो ज़िंगी पार्सल्स की आती है, दो से तीन ज़िंगी पार्सल्स की, और ढेर सारे आप बना के खा सकते हैं। देखिए ये नीचे से भी बहुत अच्छे से पक चुका है, ऊपर से गोल्डन भी हो चुका है। ब्रेड भी जो है बहुत ही सॉफ्ट बनी है और ये देखिए कितना अच्छा चीज़ पुल आया है। इसे खा के आपको मज़े ही आ जाएंगे। एक बार ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो बेल बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आते रहें। प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए। Thanks for watching, bye bye and take care.